हेलो दोस्तों, कैसे हो? तो दोस्तों आज के इस नए वीडियो में आप सबका स्वागत करता हूँ। दोस्तों इस वीडियो में लोग बात करने वाले t20worldcup के नेक्स्ट मैच के बारे में, जो कि होने वाला है पाकिस्तान और नमीबिया इन दोनों Teams के बीच में। दोस्तों ये मैच शाम को साढ़े सात बजे स्टार्ट होगा। वेन्यू होने वाला है शेख जायद स्टेडियम अबू धाबी। तो दोस्तों एक ही दिन पे दो मैचेस है सेम वेन्यू पे, फर्स्ट मैच दोपहर को, सेकंड मैच शाम को, ठीक है। फर्स्ट मैच के बाद पता चल जाएगा हमें पिच किस तरीके से खेल रही है, और सेकंड मैच में अगर उसी पिच पे मैच होता है तो हमें आइडिया पूरी हो जाएगी। बाकी पाकिस्तान एक स्ट्रॉन्ग टीम है ऑब्वियसली, और नमीबिया बहुत वीक टीम है, तो पाकिस्तान को फेवर करके पाकिस्तान के फेवर में ही मैक्सिमम Teams बनाने की कोशिश करना, बट टॉस के अकॉर्डिंग हमारी टीम ऊपर नीचे हो सकती है, देख के चलना। Final updates Telegram Channel पे मिलते हैं आफ्टर the toss, तो यार Telegram Channel से जरूर ज्वाइन होना। Telegram Channel की लिंक आपको कमेंट सेक्शन में मिलेगी या फिर फर्स्ट कमेंट पे मिल जाएगी। पिछले मैचेस के रिजल्ट्स चेक कर लेना, उसके बाद ही Telegram Channel को ज्वाइन करना। दोस्तों पिच बोर्ड की अगर बात करें तो अबू धाबी में कुछ अलग पिच देखने को मिली है कंपेयर टू शारजा और दुबई, ठीक है। अगर आप लोग देखोगे शारजा और दुबई में जो भी मोस्टली जो टीम टॉस जीत रही है बॉलिंग करने का डिसीजन लेती है और मोस्टली मैच विन भी कर जाती है। जब जरूर दुबई की पिच अलग है, शारजा की पिच अलग है, बट अगर आप लोग यहाँ पे देखोगे अबू धाबी में जो पिछले यहाँ पे चार मैचेस हुए, चार मैचेस में से दो मैचेस जीता है बैटिंग फर्स्ट, दो मैचेस जीता है बैटिंग सेकंड, ठीक है। तो इवन कॉन्टेस्ट हमें देखने को मिला है दोनों इनिंग्स में। बट यहाँ पे ऑब्वियसली पाकिस्तान को आप लोग फेवर करोगे तो ज़्यादा बात करने की जरूरत नहीं, पाकिस्तान के फेवर में टीम बनाओ, फिर पाकिस्तान पहले बैटिंग करे या फिर पाकिस्तान सेकंड बैटिंग करे, ठीक है। दोस्तों सबसे पहले बात करें तो नमीबिया की, देखो इनका परफॉर्मेंस अच्छा रहा है because इन्होंने क्वालिफाई राउंड्स में आयरलैंड जैसे टीम को हरा के फिर ये लोग क्वालिफाई हुए हैं सुपर ट्वेल्व में। सुपर ट्वेल्व में भी इन्होंने स्कॉटलैंड को हराया था, जिन्होंने पूरे तीन मैचेस वो क्वालिफाई राउंड में विन किए थे, बट यहाँ पे नमीबिया ने उनको हरा दिया था। जरूर पिछले मैच ये लोग हार के आए थे अफगानिस्तान के सामने, ठीक है। कुछ इस तरीके से इनकी प्लेइंग इलेवन अब तक रही है। चेंजेस की अगर बात करें तो कुछ भी ये चेंजेस कर सकते हैं according to their comfort, because almost ये टूर्नामेंट से ऑलमोस्ट बाहर हो सकते हैं, देख के चलना। अब बात करें दोस्तों हुआ कि अब तक तो माइकल वेन लिंगेन ओपन किया पिछले दो मैचेस में, कुछ ज़्यादा नहीं किया बट ठीक लगे हैं। जेन ग्रीन पिछले मैच में आई थिंक टू डाउन आए थे, कुछ ज़्यादा नहीं कर पाए अब तक। क्रेग विलियम्स ओपन जरूर कर रहे हैं बट इनका परफॉर्मेंस भी उतना अच्छा रहा नहीं है। पिछले मैच में अगर देखोगे तो प्रमोट किया गया था यहाँ पे जान लोप्टी ईटन को, जिन्होंने 14 रन की पारी खेली थी, ठीक है। इनको प्रमोट किया गया था पिछले मैच में वन डाउन या फिर टू डाउन। गेरार्ड इरास्मस इनकी इंपॉर्टेंट बैटर है बट इनका परफॉर्मेंस भी क्वालिफाई राउंड्स में ठीक था, पिछले दो मैचेस में नहीं रन बने। डेविड वीज़ा इन्होंने कंसिस्टेंटली अपने टीम के लिए अच्छा किया because इनके पास इंटरनेशनल एक्सपीरियंस बहुत सारा है। साउथ अफ्रीकन प्लेयर है, साउथ अफ्रीका के लिए बहुत क्रिकेट खेला है, आईपीएल खेल चुके हैं और बाकी लीग्स में तो रेगुलर खेलते हैं। टी ट्वेंटी ब्लास्ट में आपको हमेशा खेलते हुए दिखते हैं, पीएसएल में बहुत क्रिकेट खेला है और आईपीएल में रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर के टीम में भी थे, तो एक्सपीरियंस बहुत ही क्वालिटी प्लेयर है। जे जे स्मिथ की अगर बात करें तो ये भी रन बना लेते हैं नीचे आके। जान फ्राइलिंग भी थोड़े बहुत रन बना सकते हैं। जॉन लोप्टी तो पिछले मैच में तो वन डाउन या फिर टू डाउन ही आ गए थे, तो ये भी रन बना लेते हैं।
बात करते हैं बेंच पे तो स्टीफन बार्ड स्टार्टिंग के दो मैचेस में इन्होंने ओपन किया था, बट उसके बाद उसके बाद खेले नहीं है। बॉलिंग में रूपेन रूबेन ट्रम्पेलमैन इन्होंने अच्छी बॉलिंग करी पिछले दो मैच में इनके नाम पे पाँच विकेट्स है, ठीक है। डेविड वीजा की बात करें तो इन्होंने पाँच मैचेस में निकाली है चार विकेट्स। जेजे स्मिथ की अगर बात करें तो इन्होंने पाँच मैच में निकाली है तीन विकेट। जान फ्राइलिंग की बात करें पाँच मैच में इनके नाम पे गई है चार विकेट्स। बर्नर शॉल्स की अगर बात करें तो इनको सिर्फ अब तक दो ही विकेट्स मिले। लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर है, राइट आर्म ऑफ पिकी या फ्रांस अब तक सिर्फ चार चार ओवर में मतलब चार ओवर बॉलिंग करी है। गेराड इरेस्मस थोड़े बहुत right arm leg break spin bowling कर लेते। जान लोप्टी इटोन एक मैच एक मैच में एक ओवर डाला था, उसका दिन को बॉलिंग नहीं मिली। पिछले मैच में चार ओवर पूरे डाले थे, अच्छी बॉलिंग कर रहे थे। अफगानिस्तान के सामने दो विकेट ले गए थे। इनको स्पिन में मतलब विकेट में स्पिन भी मिला था और सेम अबू धाबी वाले पिचेस में ही इन्होंने मैच खेला था। माइकल वेन लिंगन ये भी थोड़ी बहुत बॉलिंग कर लेते हैं। दोस्तों बात करते हैं पाकिस्तान की, तो ऑब्वियसली ग्रुप टू में बेस्ट टीम अब तक रही है, तीनों की तीनों मैचेस उन्होंने जीते हैं और रिमेनिंग दो मैचेस भी ये लोग इजीली विन कर जाएंगे। कुछ इस तरीके से दोस्तों इनकी प्लेइंग इलेवन रही है और मुझे नहीं लगता है कुछ भी चेंज करेंगे। अगर किसी प्लेयर को रेस्ट देना है तो ही चेंज होगा, बाकी कोई चेंज नहीं होता है। हुआ क्या है, बाबर आजम दो फिफ्टी अब तक लगा चुके हैं पिछले तीन मैचेस में। रिजवान की बात करें, इनका फॉर्म अच्छा रहा है। फ़खर जमान का फॉर्म अच्छा है। मोहम्मद हाफिज़ ने कुछ ज़्यादा रन नहीं बनाए अब तक। शोएब मलिक का फॉर्म अच्छा रहा है। आसिफ अली तो ऑब्वियसली दोनों मैचेस में इन्होंने मैच विनिंग पारियाँ खेली है, इनका फॉर्म अच्छा रहा है। इमाद वसीम ये भी बड़े शॉट लगा लेते, शादाब खान भी बैटिंग कर लेते, हसन अली भी बैटिंग कर लेते हैं। बॉलिंग में शाहीन शाह अफरीदी तीन मैच में चार विकेट्स निकाल चुके। इमाद वसीम की बात करें, तीन मैच में ये तीन विकेट्स निकाल चुके हैं। हसन अली को तीन मैच में तीन विकेट्स रन मिले जरूर है, बट इन्होंने रन ठीक दिए हैं, उतने अच्छे टच में नहीं लगे। शादाब खान को तीन मैच में दो ही विकेट से, पर इन्होंने बॉलिंग अच्छी करी है। मोहम्मद आसिफ और लेफ्ट हैंड बैट्समैन के सामने मोस्टली बॉलिंग करते हुए दिखेंगे, एक विकेट निकाल चुके हैं। हारिस रऊफ ने तीन मैचेस में छः विकेट निकाल चुके हैं, डेथ में स्पेशली उन्होंने इन्होंने अच्छी बॉलिंग करी है। दोस्तों बनाते हैं स्मॉल लीग की टीम, बट दिक्कत कहाँ पे आ रही, क्रेड्स पे, ठीक है। क्रेड्स की वजह से ना जो टीम बनाना चाह रहे हैं हम लोग वो नहीं बना पा रहे, ठीक है। और फिर कहीं ना कहीं पे रिस्क लेना पड़ रहा है, ठीक है, अननेसेसरी रिस्क है, आप लोग आप लोगों को आगे पता चल ही जाएगा। Wicket keeper section Mohammad Rizwan obvious pick के स्मॉल लीग के लिए लेके चलेंगे। जैन ग्रीन के जगह पे भी मोस्टली रिजवान को ही ग्रैंड लीग में भी ट्राई करना, because Jain green ने बिल्कुल भी अच्छा नहीं किया है, बाकी कोई और मुझे खेलता हुआ नहीं दिखता है। Batting section Babar Azam obvious pick है, इनको तो हम लोग लेके चलेंगे। उसके बाद आपको डिसीजन लेना है या तो फ़खर जमान या तो कोई बॉलर, ये आपके ऊपर रहेगा। अगर पहले बॉलिंग करती है पाकिस्तान तो फिर हम लोग एक्स्ट्रा बॉलर को लेके चलेंगे, बट अगर पहले बैटिंग बैटिंग करती है पाकिस्तान तो फ़खर जमान को ले लेंगे। तो ये टॉस टॉस बहुत मैटर करेगा, बॉलिंग करेगी तो एक्स्ट्रा बॉलर, बैटिंग करेगी तो फ़खर जमान, ठीक है। क्रेग विलियम्स को अभी के लिए हम लोग यहाँ पे प्रेफर करके चलेंगे, because obviously आपको कोई और ऑप्शन मिलने वाला और ये बेटर है बाकी ऑप्शंस में। और यहाँ पे गेरार्ड इरास्मस से अच्छी बैटिंग कर लेते हैं मिडल ओवर्स में, बट पाकिस्तान के सामने क्या कर पाएंगे कहना मुश्किल है, इनको भी हम लोग प्रेफर करेंगे। आसिफ अली, शोएब मलिक ग्रैंड लीग में ट्राई करना, थोड़ा नीचे बैटिंग करते हैं, अगर पहले पाकिस्तान बैटिंग करेगी तो ही मोस्टली इनको ट्राई करना, अदरवाइज इनको ट्राई मत करना। बाकी कोई और मुझे खेलता हुआ नहीं दिखता। हैदर अली बहुत टैलेंटेड प्लेयर है, बट खेलने के चांसेस बहुत कम। Allrounder section David Wiese obvious pick है, बिकॉज यही तो एक मेन प्लेयर नमीबिया की ओर से जो कुछ ना कुछ कर सकते हैं बैटिंग या फिर बॉलिंग। एक बात याद रखना, मैं आपको आगे बताऊंगा। उससे पहले इमाद वसीम को यहाँ पे ले लेते हैं बिकॉज विकेट्स निकाल सकते हैं पावर प्ले में आके और स्पिनर्स के सामने परेशानी होगी नमीबिया को, तो प्रेफर करेंगे। यहाँ पे जे जे स्मिथ है, जान फ्राइलिंग है, मुझे एक्चुअली जान फ्राइलिंग को लेना है बट यहाँ पे मेरे पास क्रेडिट्स नहीं है तो मुझे जे जे स्मिथ के साथ जाना पड़ेगा, तो हम लोग इनको ले लेंगे। स्मिथ थोड़े बेटर बॉलिंग दे दे, सॉरी स्मिथ थोड़ी बेटर बैटिंग दे दे कंपेयर टू फ्राइलिंग। यहाँ पे निकोले लोप्टी को भी ले सकते हो as a right arm leg break spinner, इन्होंने अच्छा किया था, प्लस पिछले मैच में वन डाउन बैटिंग को भी आ गए थे, तो आप इनको भी लेके चल सकते हो। यहाँ पे शादाब खान है right arm leg break spinner, इनको आप लोग प्रेफर कर सकते हो बिकॉज ऑब्वियसली विकेट निकाल सकते हैं, अब तक बहुत विकेट्स नहीं निकाली बट बहुत अच्छे बॉलर है और मिडल ओवर्स में आके नमीबिया के बैटर्स को परेशान कर सकते हैं। हाफिज़ अगर पाकिस्तान पहले बैटिंग करे, हाफिज़ को बिल्कुल ग्रैंड लीग में ट्राई करना। माइकल वैन लिंगन ओपन जरूर कर रहे हैं पिछले दो मैचेस में, बट बहुत अच्छा नहीं किया है, स्टिल आप लोग ट्राई कर सकते हो। Bowling section Shaheen Shah Afridi, Haris Rauf, Hasan Ali, obvious pick के तीनों के तीनों, तीनों को हम लोग अपनी टीम में रख लेंगे, कोई वहाँ पे डाउट है ही नहीं। दिक्कत कहाँ पे आ रही क्रेड्स पे, बिकॉज सिर्फ आठ ही क्रेड्स बचे हैं और आठ क्रेड्स में कोई भी बेटर प्लेयर नहीं है, कोई भी नहीं। यहाँ पे फ्रांस को लेने में कोई मतलब नहीं बनता बिकॉज बॉलिंग करते हैं नहीं। ऑलराउंडर सेक्शन में कोई ऑप्शन नहीं है, बैटिंग सेक्शन में भी आठ क्रेड्स में कोई ऑप्शन नहीं है, विकेट कीपर सेक्शन में जैन ग्रीन जरूर है बट इनको भी लेने में कोई मतलब बनता नहीं है, ठीक है। इसी वजह से मैं आपको स्टार्टिंग में बोला था कि क्रेड्स के इश्यूज आने वाले। अभी ड्रॉप किसे किया जाए, बिकॉज अगर यहाँ पे गेरेट इरेस्मस को ड्रॉप करके आप लोग साढ़े आठ क्रेड में कोई प्लेयर लेते हो तो फिर आपको पाकिस्तानी प्लेयर लेना पड़ेगा, कोई भी नमीबिया का प्लेयर वहाँ पे अवेलेबल है नहीं। पाकिस्तानी प्लेयर में भी अगर आप लोग देखोगे तो आपको मिलेंगे यहाँ पे आसिफ अली, शोएब मलिक, इनको भी लेने में कोई मतलब बनता नहीं है, ठीक है। तो फिर बहुत दिक्कतें आ रही, ड्रॉप किसे किया जाए, कोई भी ऑप्शन नहीं है। तो अभी के लिए मैं क्या कर रहा हूँ, रिस्क लेके हम लोग क्या कर सकते हैं, अगर नमीबिया की पहले बैटिंग आती है तो डेविड वीज़ा को ड्रॉप कर सकते हो, थोड़ा सा रिस्क ले सकते हो और यहाँ पे शादाब खान को एडजस्ट कर सकते हो, ठीक है। फिर आपके क्रेडिट्स मैनेज हो जाएंगे, फिर आप लोग यहाँ पे जेन ग्रीन को ड्रॉप करके फिर यहाँ पे आप लोग जान फ्राइलिंग को भी ले लोगे और कुछ इस तरीके से फिर आपकी ये टीम बन जाएगी। बट डेविड वीज़ा को ड्रॉप करना थोड़ा ज़्यादा रिस्क रहेगा, ये थोड़ा सा पॉइंट नोट करके चलना। गलती से अगर पहले बॉलिंग आ जाती है नमीबिया की तो फिर डेविड वीज़ा को लेना ही पड़ेगा, ठीक है। बाकी वो फाइनल कॉल हम लोग लेंगे Telegram Channel पे। इसी वजह से मैंने आपको स्टार्टिंग में बोला कि क्रेडिट के इश्यूज़ है और जैसे टीम हमें बनानी है वैसे हम लोग नहीं बना पाएंगे, ठीक है। ये पॉइंट थोड़ा सा नोट करके चलोगे।
अब यहाँ पे कैप्टन वाइस कैप्टनसी की बात करें तो ऑब्वियसली बाबर, रिजवान ये दोनों ऑब्वियस पिक्स है कैप्टन वाइस कैप्टनसी के लिए। इनके अलावा बॉलिंग सेक्शन में शाहीन शाह अफरीदी, हारिस रऊफ, हसन अली, किसी को भी कर सकते हो जो आपको लग रहा है विकेट लेके जाएगा, बिल्कुल कर देना। अगर पहले बॉलिंग है पाकिस्तान की तो हारिस रऊफ, हसन अली और सॉरी शाहीन शाह अफरीदी, ये भी बहुत अच्छे ऑप्शन रहेंगे, इनको भी आप लोग करके चल सकते हो। अगर पहले बैटिंग है पाकिस्तान की तो फिर आप लोग दोनों बैट्समैन के साथ भी जा सकते हो, ठीक है, ये थोड़ा सा देख के चलना। दोस्तों ये बनती माई इलेवन सर्कल की टीम, कोई भी क्रेडिट का इशू है नहीं, तो आराम से यहाँ पे टीम बन जाती। इमाद वसीम, शादाब खान सब मिल गए। अगर पाकिस्तान की पहले बैटिंग आएगी तो मैं यहाँ पे शादाब खान को ड्रॉप करके फ़खर जमान को ले लूँगा, बट अगर पाकिस्तान पहले बॉलिंग करती है तो लगभग मेरी यही टीम रहेगी। कैप्टन वाइस कैप्टन के सजेशन मेरे वही रहेंगे दोस्तों जो मैं आपको ऑलरेडी दे चुका हूँ। Final Updates आपको Telegram Channel पे मिलेंगे, तो Telegram Channel से ज़रूर ज्वाइन हो जाना। Telegram Channel की लिंक आपको कमेंट सेक्शन में, टॉप के कमेंट में या फिर फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगी, तो ज्वाइन जरूर हो जाना। वीडियो पसंद आएगा वीडियो को लाइक कर देना, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना। Thank you so much guys for watching.